दर्सकों क्या किसी भी इंसान को अपने पती को पतनी को प्रेमी को प्रेमिका को या किसी भी इंसान को आपको अपने वस में करना है अगर किसी इंसान को आप अपने वस में करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा महतुपुर्ण औरुपयोगी होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक दिब्ब और सटीक टोटके के बारे में बताने वाला हूं जिस टोटके को अगर शनी बार के दिन आप सही तरीके से जो मैं बताने वाला हूं उस तरीके से अगर आप आज माते हैं टोटके का प्रयोग करते हैं तो पैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुआत करते हैं सबसे पहले क्या करना है कि आपको शनी बार के दिन सुबह के वक्त अशनान ध्यान करना है अशनान ध्यान करके आपको शुद्ध हो जाना है और अपने मन को एकागर कर लेना है और किसी एकांत जगह पर जहां कोई विक्ती कम से कम 15 मिनट के लिए न आए न जाए ऐसे जगह पर आपको जाना है और ऐसे एक आंत जगह पर आपको उत्तर की और अपना मुख करके बैठ जाना है और बैठने के वक्त आपको लाल मुंगे की माला लेकर एक मंतर है उस मंतर का तीन माला जब करना है मंतर है मंतर को सुनिएगा ध्यान से क्योंकि मंतर में आगे जाकर कुछ बदलाव भी हम करने वाले हैं मंतर है इस मंतर का जब आपको लगातार 11 दिन तक किसी एकांत जगह पर करना है और यहाँ पर आपको चैंज क्या करना है कि जहाँ पे हमने अमुक सब्द कहा था ओम नमो भासकराई तिरलो कातमने अमुक यह जो अमुक सब्द है तो अमुक के जगह पे जैसे मानलो की जिसको वस्मे करना है उसका नाम मोहन है तो यहाँ क्या पढ़ेंगे ओम नमो भासकराई तिरलो कातमने मोहन महीपती मे वस्यंकुरू कुरू स्वाहा अगर उसका नाम राधा है तो मोहन के जगह पे जहां अमुक सब्द है वहां राधा लगा देंगे यानि कि अमुक के जगह पर आपको उस व्यक्ति का नाम देना है जिसको अपने वस में करना है और ऐसा प्रियोग आपको लगातार 11 दिन तक करना है जब आप ये कर लेंगे तो यह मंत्र सिद्ध हो जाएगा लेकिन जब मंत्र को सिद्ध करेंगे उस वक्त अमुक सब्द का प्रियोग ही करना है उस वक्त किसी इंसान का नाम आपको नहीं लेना है क्या पढ़ेंगे शिद्ध करते टाइमे 11 दिन तक जब सिध्ध करना होगा तो किसी का नाम नहीं लेंगे और जब मंतर को हम सिध्ध कर लेंगे 11 दिन तक उसके बाद क्या करना है कि जिस इंसान को वस में करना है उसका नाम लेकर 21 बार जब करना है जब आप यह कर लेंगे तो एक सब्ता के भीतर ही वह व्यक्ति आपके वस में हो जाएगा और जो आप करना चाहेंगे वह आप कर पाएंगी दोस्तों अगर मन में कोई सवाल हो कोई प्रशन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा आपकी शहायता आवश्य की जाएगी वैसे मैं उम्मेद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा एस्टरोफ और यू को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगा सेयर कर देना है तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै बिहार जै मिथिला